Hello and welcome back to my YouTube channel guys, hope you are all doing well. तो देखो आज हम history से रिलेटेड क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चंस आपके प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं, सो नो डाउट आपके आने वाले exams में भी यह बेनिफिशियल होने वाले हैं। देखो आपको सिंपली करना क्या है, आपको खुद का खुद से टेस्ट लगाना है और चेक करना है कि आपके इन क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस सही होंगे व कितने गलत होंगे। बाकी इससे पहले हमने history के और सारी वीडियोस भी बना रखी हैं, तो अगर आपने वो वाली वीडियोस अब तक नहीं देखी हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पर History Questions करके लिंक दिया गया होगा, उस लिंक पर क्लिक करके उन वीडियोस को भी देख लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। आज हम मैक्सिमम 20 क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 100 से हम स्टार्ट कर रहे हैं। Which Indian city is the first to make it to the UNESCO World Heritage List? तो भारत का कौन सा शहर वह पहला शहर है जिसने यूनेस्को विश्व विरासत सूची में स्थान बनाया है? तो देखो गाइस, पहली बात तो अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हो तो ज़रूर से हमारे चैनल को Subscribe कर दें। अब देखो भारत का कौन सा शहर था वह पहला जिसको जो है तो यूनेस्को विश्व विरासत सूची में जो है तो स्थान मिला था, तो ये ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। ओके, इनमें से कोई नहीं। तो आखिर किसको मिला था? तो देखो ये मिला था अजंता की गुफाओं को। किसको मिला था? अजंता की गुफाओं को। अब आप कहोगे कि अजंता की गुफाएं किस स्टेट में हैं? तो देखो महाराष्ट्र स्टेट में है, महाराष्ट्र स्टेट में है अजंता की गुफाएं। अब देखो यहाँ से क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि भारत में जो अजंता की गुफाएं हैं उनको वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था, कब किया गया था? तो आपको नोट रखना है 1983, 1983 में जो है तो इनको जो है तो विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया था। ओके, तो देखो इन छोटे-छोटे पॉइंट्स को आपको नोट रखना है। क्वेश्चन नंबर 101 की बात करें, National Archives is located at, तो राष्ट्रीय अभिलेखागार कहाँ पर स्थित है? तो देखो राष्ट्रीय अभिलेखागार है न्यू दिल्ली में स्थित। ऑप्शन देखो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 102 की बात करें, Badrinath is situated on the bank of which river? तो किस नदी के किनारे बद्रीनाथ जो है तो स्थित है? अब देखो बद्रीनाथ जो है तो धार्मिक दृष्टिकोण से एक महत्वपूर्ण स्थल है। अब ये कहाँ पर है? तो देखो ये उत्तराखंड स्टेट में है। अब देखो ये किस नदी के किनारे है? तो देखो अलकनंदा नदी के किनारे यह स्थित है। ऑप्शन देखो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा, अलकनंदा नदी के किनारे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 103 है, विजय स्तंभ is situated in, तो विजय स्तंभ कहाँ पर स्थित है? तो देखो विजय स्तंभ कहाँ पर स्थित है? तो ये है चित्तौड़ में। ऑप्शन देखो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। अब चित्तौड़ कहाँ पर पड़ता है? तो देखो चित्तौड़ पड़ता है राजस्थान में, राजस्थान में। अब देखो ये जो विजय स्तंभ है इसका निर्माण किसने करवाया था, यानी कि इसको एस्टेब्लिश किसने करवाया था? तो आपको नोट रखना है राणा कुंभा ने इसको एस्टेब्लिश करवाया था, राणा कुंभा ने। ये पॉइंट आपको नोट रखना है। क्वेश्चन नंबर 104 की बात करें, which of the following places is famous for its Gigantic rock cut statue of Buddha. तो निम्न में से कौन सा स्थान बुद्ध की विशाल शैलोत्कीर्ण मूर्ति के लिए प्रसिद्ध है? तो कौन सा है? तो यह है बामियान में। ऑप्शन देखो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। अब देखो प्रेजेंट की अगर यहाँ पर बात कर, कर ली जाए, बामियान कहाँ पर है? तो बामियान है अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान, ओके, अफगानिस्तान में यह पड़ता है। अब देखो ये जो बामियान में बुद्ध की विशाल मूर्ति थी, इसको जो है तो वर्तमान यानी कि प्रेजेंट में देखो नष्ट कर दिया गया है। अब नष्ट किन्होंने किया है तो आपको पता होगा अफगानिस्तान में एक ग्रुप है तालिबानी, तालिबान ग्रुप है। तो तालिबान ग्रुप ने जो है तो इसको नष्ट कर दिया है। ये भी पॉइंट आपको नोट रखना है। क्वेश्चन नंबर 105 की बात करें, the Char Minar is located in, तो चार मीनार कहाँ पर स्थित है? अब देखो चार मीनार कहाँ पर है, तो यह है हैदराबाद में। ऑप्शन देखो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। चार मीनार कहाँ पर है, तो यह है हैदराबाद में। क्वेश्चन नंबर 106 की बात करें, the world famous Khajuraho sculptures are located in, तो विश्व प्रसिद्ध खजुराहो मूर्ति शिल्प कहाँ पर स्थित है? तो देखो कहाँ पर है खजुराहो के मंदिर, आपको पता होगा कहाँ पर है, तो यह है मध्य प्रदेश में। ऑप्शन देखो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 107 है। तीन बीघा lease by India to Bangladesh was a part of, तो भारत द्वारा बांग्लादेश को तीन बीघा पट्टा एक हिस्सा था, यानी कि भारत ने जो है तो बांग्लादेश को तीन बीघा भूमि दी थी, वह जो है तो किस स्टेट से जो है तो दी थी, ये आपसे पूछा गया है। तो वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिमी बंगाल से दी थी। ऑप्शन देखो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा, पश्चिमी बंगाल। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा 108 है। The Golconda fort is in which state, तो गोलकुंडा किला किस राज्य में स्थित है? अब देखो गोलकुंडा किला किस राज्य में है, तो पहले आपने सुना होगा कि यह आंध्र प्रदेश में था, आंध्र प्रदेश में, बट 2014 में जब से तेलंगाना टूटा हुआ है तो यह जो है तो गोलकुंडा किला कहाँ पर चला गया है, तो यह तेलंगाना स्टेट में चला गया है। तो ऑप्शन देखो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा, तेलंगाना स्टेट में जो है तो गोलकुंडा किला स्थित है। 108 का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 109 है। The famous Meenakshi temple is located in which state of India, तो भारत के किस राज्य में प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर स्थित है? देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको नोट रखना है। मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर है, तो यह है तमिलनाडु स्टेट में। ऑप्शन देखो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 110 की बात करें, Sanchi stupa is located near, तो सांची का स्तूप किसके नज़दीक स्थित है? तो देखो सांची का स्तूप वैसे तो आपको पता होगा मध्य प्रदेश में स्थित है, मध्य प्रदेश में। अब देखो मध्य प्रदेश में कहाँ पर है, अब देखो यहाँ पर आप ऑप्शंस को देख सकते हो, बीजापुर, वाराणसी और गया, ये सारे के सारे जो है तो मध्य प्रदेश के जो है तो भाग नहीं है। यहाँ पर भोपाल आप देख सकते हो, ये मध्य प्रदेश का भाग है। तो 110 का ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा, भोपाल। सांची का स्तूप किसके नज़दीक स्थित है, तो यह भोपाल के नज़दीक स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, तो क्वेश्चन नंबर 121 आप स्क्रीन पर देख सकते हो। Which script was introduced in southern India during the time of Ashoka. तो अशोक के समय दक्षिण भारत में कौन सी लिपि चलाई गई थी? तो देखो अशोक के समय दक्षिण भारत में कौन सी लिपि चलाई गई थी? तो दक्षिण भारत में चलाई गई थी ब्रह्मी लिपि। ऑप्शन देखो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा 122 है। Which of the following is not a work of Kalidasa. तो निम्न में से कौन सी कालिदास की एक रचना नहीं है? यहाँ पर पूछा गया है नहीं है। ओके, अब देखो कालिदास ने मालविका अग्निमित्र लिखी हुई है, मेघदूत लिखी हुई है, ऋतु संहार लिखी हुई है। अब ये जो सांख्य कारिका है ये जो है तो कालिदास की रचना नहीं है। ऑप्शन देखो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा, 122 का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 123, Ashvaghosha was a contemporary of. तो अश्वघोष किसके समकालीन थे? अब देखो अश्वघोष किसके समकालीन थे? तो ये थे कनिष्क के समकालीन। ऑप्शन देखो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा, कनिष्क के। ओके, यहाँ पर कनिष्क ऑप्शन में दिया हुआ है और हर्ष दिया हुआ है, तो इन दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ये जो है तो कनिष्क के समकालीन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 124 की बात करें, the only Indian Muslim to sit on the throne of Delhi during the Sultanate period was. तो सल्तनत काल के दौरान दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाला एकमात्र भारतीय मुस्लिम कौन था? देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको नोट रखना है। तो वह कौन था? तो वो है रायहान। ऑप्शन देखो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा, रायहन, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। 125 क्वेश्चन की बात करें, बाकी देखो ये जो रायहन है इसको कई बार प्रोनाउंशिएट करके जो है तो रायहान भी लिखा हुआ होता है, तो आपको देखो कंफ्यूज नहीं होना है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। 125 क्वेश्चन की बात करें, Shivaji's naval fleet was stationed at. तो शिवाजी की नौसेना का बेड़ा तैनात किया गया था, तो ये कहाँ पर किया गया था? अब देखो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आपको नोट रखना है। तो देखो शिवाजी की जो नौसेना थी उसका बेड़ा तैनात किया गया था कोलाबा के नज़दीक। ऑप्शन देखो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। अब आप पूछोगे कि कोलाबा कहाँ पर है, तो देखो कोलाबा है मुंबई के पास स्थित, मुंबई के पास स्थित। अब मुंबई के पास स्थित है तो आप कह सकते हो कि महाराष्ट्र स्टेट में पड़ता है। अब देखो यहाँ से एक क्वेश्चन भी बनता है कि शिवाजी की जो नौसेना का बेड़ा तैयार किया गया था कोलाबा में, तो वह कब किया गया था? यानी कि आपसे डेट पूछ ली जाती है, तो डेट आपको नोट रखनी है 1678, 1678 में जो है तो शिवाजी की नौसेना का बेड़ा तैनात किया गया था कोलाबा में। ओके, ये पॉइंट आपको नोट रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 126 है, who was the last independent ruler of Bengal. तो बंगाल का अंतिम स्वतंत्र शासक कौन था? अब देखो यहाँ पर आपको पहले तो क्वेश्चन को बिल्कुल डीपली पढ़ना है। यहाँ पर स्वतंत्र शासक पूछा गया है, ना कि अंतिम शासक पूछा गया है। अब देखो स्वतंत्र शासक कौन था, अब आपको पता होगा सबसे पहले अलीवर्दी खां था। अलीवर्दी खां के फिर बाद फिर सिराजुद्दौला जो है तो शासक बना। सिराजुद्दौला के बाद फिर आपको, आपको पता होगा मीर कासिम आया, फिर मीर जाफर आया। अब आपको पता होगा मीर कासिम और मीर जाफर ये जो है तो अंग्रेज़ों की आप इनको कठपुतली कह सकते हो। बाकी मीर जाफर को तो आप उतना नहीं कह सकते हो, पर जो मीर कासिम था वह अंग्रेज़ों की एक कठपुतली था।
तो यानी कि यहाँ पर आपसे सीधा पूछा गया है स्वतंत्र शासक। अब देखो मीर जाफ़र भी स्वतंत्र शासक नहीं था, यह अंग्रेजों के दबदबे में जो है तो काम कर रहा था। अब स्वतंत्र शासक कौन था? तो ये था सिराजुद्दौला। ऑप्शन देखो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा, सिराजुद्दौला जो है तो एक स्वतंत्र शासक था। ये पॉइंट आपको नोट रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 127 की बात करें, the Prarthana Samaj was established by. तो प्रार्थना समाज किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो देखो प्रार्थना समाज स्थापित किया गया था आत्माराम पांडुरंग द्वारा। ऑप्शन देखो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा, आत्माराम पांडुरंग द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, which of the following aimed at dividing the Hindus and Muslims. तो हिंदू और मुस्लिम के विभाजन का लक्ष्य निम्न में से किसने रखा था? तो देखो ये रखा था कम्युनल अवार्ड ने, यानी कि सांप्रदायिक पुरस्कार ने। ऑप्शन देखो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा, 128 का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देखो गाइज ये जो मैंने सारे के सारे आपको आंसर्स बताए ये मैंने ऑफिशियल आंसर की से मैच करके ही बताए हैं, ओके। तो देखो गाइज ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए मिलते हैं हम अगली वीडियो में। Till then take care.